सोलह G B RAM versus बत्तीस G B RAM. Guys अगर आप ram अपग्रेड करते हो तो आपको कोई बेनिफिट भी मिलता है कि नहीं? स्पेशली video editing में अगर आप एक वीडियो एडिटर हैं तो आपको कितने जीबी ram की ज़रूरत है? क्या सोलह जीबी ram से आपका काम चल जाएगा या आपको बत्तीस जीबी ram पे अपग्रेड करने का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है? तो आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ प्रॉपर video editing और rendering कर कर और उसमें एक्सपोर्ट करके देखेंगे हम सोलह जीबी में और उसके बाद एक्सपोर्ट करके देखेंगे बत्तीस जीबी में। क्या टाइमिंग का कोई फ़र्क पड़ता है? उसके अलावा मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस भी वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो वीडियो को बहुत अच्छे से देखिए, स्पेशली अगर आपका काम video editing से रिलेटेड कुछ भी है और अगर आप gaming करते हो तो अभी गाइज मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ कि मैंने अपनी सोलह जीबी ram को बत्तीस जीबी ram में अपग्रेड किया है और उसके में क्या मेरे को डिफरेंस देखने को मिला। क्या अगर आप सोलह जीबी से बत्तीस जीबी ram अपग्रेड करते हो तो सिर्फ आपकी पैसे की बर्बादी होती है या आपको कोई स्पेशल बेनिफिट भी मिलते हैं? तो चलिए जल्दी चलते हैं आज की वीडियो में और बहुत ज़्यादा हेल्पिंग वाली वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया गाइस अपने पास ट्राइडेंट जी की आठ जी बी, एक मेरे पास आठ जी बी वाला मॉडल है और एक नियो मॉडल है, तो दोनों को यूज़ कर चुका हूँ और दोनों की दोनों मैंने अपने इसमें लगा ली हैं। टोटल मेरे पास आठ आठ जी बी की चार स्टिक्स हैं, यानी कि बत्तीस जी बी टोटल मेमोरी है। तो पहले हमने सोलह जी बी का test किया, उसके बाद हमने किया test बत्तीस जी बी से। तो चलिए फिर चलते हैं स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूँ test. गाइस यहाँ पर मैंने primere pro में किया है और मैंने गाइस अपनी एक ही मतलब कि जो सीक्वेंस है उसको दो बार एक्सपोर्ट किया है, एक बार सोलह जीबी के साथ और एक बार बत्तीस जीबी के साथ। तो चलिए मैं आपको टोटल हर चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ उसमें। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये मेरा प्रोजेक्ट है जो कि छः मिनट का है, ये एक सीक्वेंस है। इसको हमने सबसे पहले एक्सपोर्ट किया है। अभी इसमें मेरी सोलह जी बी ram थी जब मैंने इसको एक्सपोर्ट किया, तो ये मैं पहले एक्सपोर्ट कर चुका हूँ। ये वीडियोज़ हैं तो आपको यहाँ पर मैं सिर्फ दिखाने के लिए यहाँ पर पर्पस आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर जो मैंने प्रीसेट यूज़ किया है वही सेम प्रीसेट यूज़ किया है और इसको मैं लिख देता हूँ test वन के नाम से। तो ये मैंने गाइज अपने क्यू में लगा दी और अडोबी मीडिया इनकोडर के थ्रू इसको मैंने एक्सपोर्ट किया है। तो इसमें देखिए गाइज जब एक्सपोर्ट किया है तो मैं आपको टास्क बार साथ में दिखा देता हूँ, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा समझने में ईजी कर देगा काम, कि क्या आपको सीपीयू और जीपीयू बिना अपग्रेड करे भी सिर्फ ram अपग्रेड करने से आपको बेनिफिट मिल जाते हैं, आपकी स्पीड प्रोसेसिंग की तेज हो जाती है। तो अभी स्टार्टिंग में आप देख सकते हो बारह जी बी ram यूज़ हो रही है टोटल। यहाँ पर मेरे पास सोलह जी बी ram है और यहाँ पर बारह G B RAM total starting में यूज़ हो रही है। सीपीयू यूज़ हो रहा है लगभग फोर्टी परसेंट के आसपास। ये स्टार्टिंग की बात है। उसके दस से पंद्रह सेकंड बाद गाइज ये जो चीज़ें हैं सिनेरियो पूरा का पूरा चेंज हो जाता है। जीपीयू यहाँ पर eighty percent, eighty two percent के आसपास यूज हो रहा है। अब क्या होगा, अब देखिए सीपीयू यूज होने लगा है हंड्रेड परसेंट। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं मेरे पास सीपीयू है Ryzen seven thirty eight hundred X, तो काफ़ी अच्छा सीपीयू है। जीपीयू मैं यूज़ कर रहा हूँ GTX 1650, तो दोनों ही चीज़ें बढ़िया हैं। जो जीपीयू है वो थोड़ा कम लेवल का है, बट आपको पता है कि अगर आप यूज़ करते हो adobe premiere pro तो यहाँ पर आपके पास सीपीयू पावरफुल होना चाहिए। तो सीपीयू पूरा हंड्रेड परसेंट पर है। इसको मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दें ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और आप लगातार देखते रहें कि कितनी कितनी यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है उसमें फ़र्क पड़ता है। तो अब देखिए बारह पॉइंट दो जी बी के आसपास ram यूज़ हो रही है लगभग सोलह जी बी में से, और सी पी यू पूरे हंड्रेड परसेंट पर है और जी पी यू लगभग थर्टी परसेंट पर आ चुका है। और मैंने यहाँ पर जो मरकरी प्लेबैक होता है वो इनेबल किया हुआ है ताकि जी पी यू भी अपना जितनी पावर लगा सकता है वो लगा सके। तो मेन आपके प्रोसेसर के ऊपर काम होता है, बट गाइज आपको रिजल्ट जो मिलेंगे वो बहुत चौंकाने वाले मिलने हैं एंड में। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो अभी भी टोटल कितना टाइम हो गया है, टाइम यहाँ पर आपको दिखता रहेगा जो 11 मिनट 12 सेकंड इलैप्स टाइम लिखा हुआ है इनकोडिंग के नीचे। तो यहाँ पर गाइस जो हमारी पहला test था इसको कंप्लीट होने में लगभग लग गए हैं 14 मिनट 5 सेकंड के आसपास। तो ये चीज़ें मतलब कि आप मान के चल लो कि इतना टाइम लग गया है एक बार। 6 मिनट की वीडियो है, ये मल्टी लेयर वीडियो है, ये टू के वीडियोस थी इसमें, मतलब जो एक्सपोर्ट किया वो मैंने टेन एटी पे ही किया है, पर जो मैं ओबीएस से बनाता हूँ वहाँ पर मेरे को टू के पर सेटिंग करनी पड़ती है, सेटिंग करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चौदह मिनट पाँच सेकंड का टोटल टाइम लगा है सोलह जी बी मेमोरी के साथ। तो अब इस test को हम करने वाले हैं अपने बत्तीस जी बी, यानी कि जब मैंने ram अपग्रेड कर ली उसके बाद। और गाइस अगर आप ram अपग्रेड करते हो तो हो सकता है कि आपका पीसी चलना बंद हो जाए, मतलब कि यहाँ पर ब्लैक स्क्रीन आए, तो उसकी सोल्यूशन क्या है वो मैंने आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दे दूंगा और दे दूंगा क्या कहते हैं अपने आई बटन में भी एंड स्क्रीन पर भी, तो वहाँ से भी आप दे सकते हो, मेरे चैनल पर जाकर भी दे सकते हो। तो यहाँ पर आ चुकी है अब हमारी video number two, test number two. ये भी सेम सीक्वेंस है, कुछ भी इसमें छेड़खानी नहीं की है। अब यहाँ पर हमने बत्तीस जी बी ram अपग्रेड कर ली है, तो अब ये वाला जो test होने वाला है ये होने वाला है बत्तीस जी बी ram के साथ। तो ये देखिए अब मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ, और टास्क बार मैं इसलिए ओपन कर देता हूँ ताकि आपको चीज़ें दिखती रहें। अब देखिए मैंने बत्तीस जी बी यहाँ पर आपको टास्क बार में मेमोरी शो कर रही होगी बत्तीस जी बी, पहले यहाँ पर सौ जी बी, सोलह जी बी शो कर रही थी। तो अब आप देख सकते हो स्टार्टिंग में क्या होता है, C P U forty fifty percent के आसपास चल रहा है। स्टार्टिंग में मेमोरी फोर्टीन जी बी यूज़ हो रही है। अब ram देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पर ज़्यादा यूज़ होने लग गई है। और मैंने जो गाइस ram की एलोकेशन होती है primere pro के लिए वो पहले मैंने कर रखी थी ग्यारह जी बी और पाँच जी बी बाकी एप्लीकेशन के लिए, और अब ram अपग्रेड करने के बाद मैंने कर दी थी सताईस जी बी primere pro और जो भी अडोबी के एप्लीकेशन होते हैं उसके लिए, और पाँच जी बी बाकी एप्लीकेशन के लिए। तो अब आप देखोगे कुछ सेकंड्स के बाद सी पी यू यहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट पर आ चुका है, और मेमोरी देखोगे तो अब पंद्रह जी बी के आसपास यूज होने लगी है, और उसके बाद देखोगे तो अब सोलह पॉइंट दो जी बी यूज़ हो रही है, यानी कि हमारी जो सोलह जी बी पहले मेमोरी थी उससे भी ज़्यादा मेमोरी इसकी यूज़ हो रही है जिस टाइम पर हम इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये चीज़ें भाई आप देख सकते हो कि यूज़ होता है। और यहाँ पर अभी आपको टाइमिंग में भी फ़र्क दिखने वाला है। जी हाँ, यहाँ पर आपने कोई सीपीयू अपग्रेड नहीं किया, कोई जीपीयू अपग्रेड नहीं किया, सिर्फ आपने ram अपग्रेड की है और उसमें ही आपको टाइमिंग में भाई बहुत बहुत अच्छा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा सिर्फ ram अपग्रेड करके। यहाँ पर जो मैंने ram यूज़ की है वो है 36 मेगा हर्ट्ज़ की, और इसको मैंने ओवरक्लॉक वगैरह कुछ नहीं किया है, ये इसकी फ्रीक्वेंसी थर्टी सिक्स में हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ वाली है, तो उसी को मैंने चलाया। एक्स एम पी प्रोफाइल आपको इनेबल करनी होती है, वो अगर आपको नहीं आती तो उसकी भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, तो आप जाकर वो भी देख सकते हो कि किस तरह, क्योंकि जब भी आप ram इंस्टॉल करते हो तो वो two one double three mega hertz पर होती है जो उसकी डिफ़ॉल्ट मेमोरी होती है, उसको एक्स एम पी प्रोफाइल इनेबल करके आपको चेंज करना पड़ता है, बूट मेन्यू में जाना पड़ता है। तो वो चीज़ें अगर आपको नहीं पता है तो पता होनी चाहिए, क्योंकि आप video editing कर रहे हो तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। सीपीयू आप देख सकते हो लगभग 100% पर यूज़ हो रहा होता है, जीपीयू 34% के आसपास यूज़ होता है। स्टार्टिंग में जीपीयू ज़्यादा यूज़ होता है और सीपीयू थोड़ा कम यूज़ होता है। बट जो ram है लगभग हमारी कांस्टेंट फोर्टीन जीबी प्लस यूज़ हो रही होती है और sixteen point two three G B तक भी गई थी, जो कि आपने देखी थी। तो ये आप देख सकते हो गाइज, वो हमारी 14 मिनट 5 सेकंड में हुई थी जो टेस्ट वन थी, और ये वाली हमारी 10 मिनट फोर्टी फाइव, फोर्टी सेवन, दस मिनट फोर्टी सेवन सेकंड्स के आसपास ये वाली हुई है, यानी कि 3 मिनट 18 सेकंड का डिफरेंस है सिर्फ हमारी ram अपग्रेड करने पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि कितना ज़्यादा ह्यूज, मतलब कि 20 से 22% का आपको एक्सपोर्टिंग में डिफरेंस देखने को मिल जा रहा है। तो अगर आप बड़ी वीडियोज एक्सपोर्ट करते हो तो वहाँ पर ये डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। उसके अलावा मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ। जब मैं सोलह जी बी ram में यूज़ कर रहा था तो जब मैं मल्टी लेयर यूज़ करता हूँ तो कई बार अटकती है, क्योंकि ये क्या होता है, ram होती क्या है, ram होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो जो भी हम सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं वो स्टार्टिंग में टेम्प्रेरी मेमोरी के तौर पर ram में ही हमारी ओपन होती हैं और वहीं से सारा जो है वर्क करती हैं। तो अगर आपके पास सोलह जी बी है और आपको कोई दिक्कत आ रही है टेन एट्टी पी वीडियो, वैसे तो जल्दी कोई टेन एट्टी पी में जल्दी दिक्कत नहीं आती, अगर आप बहुत ज़्यादा मल्टी लेयर यूज़ करोगे तो हो सकता है कि आपको कोई दिक्कत आए। जब तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है तो आपको सोलह से बत्तीस जी बी जरूरत नहीं है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा बजट है तो आप बत्तीस जी बी पर ज़रूर अपग्रेड कीजिए। आपको बेनिफिट दिखा दिया मैंने कि कितना बेनिफिट मिलता है। उसके अलावा अगर आप मल्टी लेयर में आप एडिटिंग करते हो तो वहाँ पर ये बेनिफिट आपको मिलेगा। जो आपकी वीडियो है जब आप मतलब प्ले पॉज करते हो तो वहाँ पर आपकी अटकेगी नहीं, अदरवाइज अटकती है। मेरी, मेरे पास पहले अटक रही थी कई बार, क्योंकि जब मैं आपके पास ram कम होती है तो वहाँ पर अटकने के चांस होते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो कि सोलह सोलह जी बी यूज़ हो रही होती हैं, बट अगर आप जिस टाइम रेंडर कर रहे होते हैं तो वहाँ की वहाँ की बात बता रहा हूँ, जब आप एडिटिंग कर रहे होते हो स्पेस दबाकर थोड़ा सा आगे पीछे कर रहे होते हो, देख रहे होते हो कि क्या हो रहा है, तो वहाँ पर कई बार अटकती थी।
अब नहीं अटक रही है। वो मेरे को डिफरेंस देखने को मिला है, जो पर्सनली देखने को मिला है, वो चीज़ आपको मैं बता दे रहा हूँ। तो उसके लिए भी फ़ायदेमंद है। तो अगर आपके पास बजट है, video editing करते हो तो 16 से बत्तीस जीबी पर जरूर स्विच करो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया अगर सेम मेमोरी यूज़ करना चाहते हो। बट ये वाली गाइस आठ जीबी मॉडल है तो ये थोड़ी महंगी होती है। अगर आपके पास बजट कम है तो आप उसके हिसाब से जो नॉन आठ जीबी हैं वो आपको सस्ती मिल जाएंगी। ये लगभग आपको दस हज़ार रुपये के आसपास मिलती है, सोलह जी बी, आठ आठ जी बी की दो स्टिक। और ड्यूअल चैनल मेमोरी यूज़ करने की कोशिश कीजिएगा। चाहे आपका अगर मदरबोर्ड कोई भी है तो उसमें कोशिश करो डुअल चैनल, यानी कि अगर आपने सोलह जी बी यूज़ करनी है तो आठ आठ जी बी की दो स्टिक हो जाएँ, बत्तीस जी बी यूज़ करनी है तो आठ आठ जी बी की चार यूज़ करोगे तो और ज़्यादा अच्छा है, या सोलह जी बी की दो भी यूज़ कर सकते हो। तो ये डुअल चैनल मेमोरी में ज़्यादा बेनिफिट देती हैं। तो कुल मिला के आपको समझ आ चुकी है मैं क्या-क्या बातें बताना चाहता था। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए। इस तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए। और कोई भी डाउट है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिए। मैं shiva dubey आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहूँगा। Youtuber Shiva को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.